नमस्कार, न्यूज PR में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ प्रीति झा। बात करते हैं स्पोर्ट्स जगत की प्रमुख 5 खबरों के बारे में। पहली खबर है, रवि दहिया ने भारत के लिए एक और पदक पक्का किया। 9 साल बाद कोई भारतीय रेसलर फाइनल में पहुंचा है। जी हां, हम आपको बता दें, भारतीय पहलवान रवि दहिया ने बुधवार को हुए 97 किलोग्राम वर्ग के सेमीफाइनल में शानदार प्रदर्शन करते हुए विश्व चैंपियनशिप के पदक विजेता कजाकिस्तान के नूर इस्लाम को हराकर फाइनल में प्रवेश किया है। उसके साथ ही उन्होंने भारत के लिए टोक्यो ओलंपिक में एक और पदक पक्का कर लिया है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। कब खेला जाएगा भारत पाकिस्तान का हाई वोल्टेज मुकाबला, सामने आई तारीख। जी हां, हम आपको बता दें, ICC T20 world cup में इंडिया पाकिस्तान के बीच हाई वोल्टेज मुकाबला कब खेला जाएगा, इसकी जानकारी सामने आ गई है। दोनों टीमों के बीच ये मुकाबला दुबई में 24 अक्टूबर को खेला जाएगा। समाचार एजेंसी ANI ने सूत्रों के हवाले से ये जानकारी दी है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। कोलकाता के लिए बड़ी खुशखबरी, UAE में दूसरे हाफ में खेलेगा ये स्टार खिलाड़ी। जी हां, हम आपको बता दें, IPL 2021 का दूसरा हाफ जो है 19 सितंबर से UAE में खेला जाएगा। इससे पहले कोलकाता नाइट राइडर्स के लिए अच्छी खबर सामने आई है। कप्तान इयोन मॉर्गन ने इस बात की पुष्टि कर दी है कि वह टूर्नामेंट के 14वें सत्र के दूसरे हाफ में हिस्सा लेंगे। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। लवलीना बोरगोहेन ने मुक्केबाजी में भारत को 9 साल बाद दिलाया पदक। जी हां, हम आपको बता दें, टोक्यो ओलंपिक में भारतीय मुक्केबाज लवलीना बोरगोहेन सेमीफाइनल मैच हारकर इतिहास रचने से चूक गई हैं। उनको महिलाओं के वेल्टरवेट 69 किलोग्राम सेमीफाइनल मैच में वर्ल्ड चैंपियन तुर्की की बुसेनाज ने 0-5 से हरा दिया है। असम की 23 वर्षीय मुक्केबाजी ने पहले ही सेमीफाइनल में पहुंचकर कांस्य पदक सुनिश्चित कर दिया था। उन्होंने ओलंपिक में 9 साल बाद भारत को मुक्केबाजी में पदक दिलाया है। इसके अलावा वह मुक्केबाजी में ब्रॉन्ज मेडल जीतने वाली तीसरी भारतीय खिलाड़ी रही हैं। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। भारत के खिलाफ पहले टेस्ट मैच से ठीक पहले इंग्लैंड को लगा बड़ा झटका, ये खिलाड़ी हुआ बाहर। जी हां, हम आपको बता दें, भारत और इंग्लैंड के बीच 5 मैचों की टेस्ट सीरीज आज से शुरू हो रही है, लेकिन इस मैच के 2 दिन पहले भारत को ओपनर मयंक अग्रवाल के रूप में झटका लगा था, जबकि इंग्लैंड को मध्य क्रम के बल्लेबाज ओली पोप के रूप में बड़ा झटका लगा है। मयंक अग्रवाल की तरह ओली पोप भी चोट की वजह से पहले टेस्ट मैच से बाहर हो गए। हालांकि दोनों की चोट जो है वो अलग है। मयंक अग्रवाल को सिर पर गेंद लगी थी, वहीं ओली पोप को जांघ में परेशानी है। इतना ही नहीं, ओली पोप के पहले मैच से बाहर होने के बाद जॉनी बेयरस्टो की किस्मत खुल गई है। उनको टेस्ट team में शामिल कर लिया गया है और पोप के रिप्लेसमेंट के तौर पर उन्हें team में जगह मिली है। स्पोर्ट्स जगत में आज बस इतना ही। बाकी के खबरों के लिए देखते रहे न्यूज PR। अगर आपने हमारे चैनल news PR को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे जल्द ही सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।